Hello friends, welcome to SEEKHSHA। कैसे हैं आप सब? तो बड़े समय से बहुत से लोग कह रहे थे सर जो Non Video MCQ course है उसको लेकर के आए, तो उसको दोबारा से लॉन्च कर रहे हैं, ठीक है। तो अभी के लिए फ़िलहाल के लिए चार तरह के आपको कोर्सेज मिल रहे हैं। एक आपको मिलेगा MCQ course, 500 plus MCQ course for gap, one is for industrial and labour law, one is for social security, और आप चाहें तो तीनों का कॉम्बो भी परचेज कर सकते हैं। वन वेरी इंपॉर्टेंट थिंग जो इसमें आपको याद रखना है वो क्या है कि ये Non Video है फ़िलहाल के लिए, ठीक है। लेकिन अगर हमें ऐसा लगा कि स्टूडेंट को प्रॉब्लम आ रही है तो मे बी हम इसमें वीडियो सॉल्यूशंस भी ऐड कर दें, लेकिन वो स्ट्रिक्टली हमारी डिस्क्रिप्शन के ऊपर होगा, ठीक है। तो अभी मैं आपसे कोई कमिटमेंट नहीं कर रहा हूं कि हम इसके आपको वीडियो सॉल्यूशंस प्रोवाइड करेंगे। हालांकि एक Non Video कोर्स होगा फिलहाल के लिए जिसमें आपको डिटेल्ड सोल्यूशन वैसे, अ, क्वेश्चंस के साथ प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है। और ये जो टेस्ट्स हैं ये आपके अराउंड 15 टेस्ट्स होंगे, जिसमें किसी टेस्ट में 30 क्वेश्चंस, किसी टेस्ट में 40 क्वेश्चंस, किसी में 45। तो आइडिया ये है कि 500 टू 550, 600 के बीच में आपको हम क्वेश्चंस देने की कोशिश करेंगे, ठीक है। Non Video है फिलहाल के लिए, वीडियो अगर हम ऐड कर पाए तो हम इसमें ऐड ज़रूर करेंगे, कोशिश पूरी रहेगी, ठीक है। लेकिन अभी के लिए जो प्राइस है वो भी Non Video के हिसाब से ही सेट किया हुआ है, लेकिन अगर वीडियोस हमने इसमें ऐड भी कर दी तब भी आपके लिए प्राइस कुछ बढ़ाया नहीं जाएगा। कोर्स को परचेज कैसे करना है, आपने वेबसाइट के ऊपर जाना है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। वेबसाइट है W W W dot SEEKHSHA, S double E K H S H A dot com. Link description में भी आपका अवेलेबल है, ठीक है। जब आप इस वेबसाइट के ऊपर जाओगे, मैं आपको शो कर देता हूं एक बार। आप वेबसाइट के ऊपर जाओगे तो कुछ ऐसा आपको वेबसाइट दिखेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के लिए आप या तो रजिस्टर कर सकते हो मेल से, या फिर आप डायरेक्टली अगर आपके पास गूगल अकाउंट है तो आप डायरेक्टली गूगल अकाउंट से भी साइन इन कर सकते हो, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पर साइन इन करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, और मैं अपने गूगल अकाउंट से यहाँ पर साइन इन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं साइन इन करूंगा ये स्टोर आपके लिए खुल जाएगा जिसमें जो कोर्सेज मैंने आपको बताया वो अवेलेबल हैं। एक कोर्स इसमें आपको सबसे स्टार्टिंग में दिखेगा जो है schedule for of the 500 plus test MCQ test. तो मैं आपको स्ट्रिक्टली रिकमेंड करूंगा कि कोई भी टेस्ट का कोर्स खरीदने से पहले आप एक बार इसका शेड्यूल जो है वो चेक कर लो, ठीक है। ये फ्री में आपका खुल जाएगा, आप जैसे ही इसके ऊपर क्लिक करोगे ये आपके आप इसको ऐड टू माई कोर्स करना, ठीक है, ये आपके माई कोर्सेज में ऐड हो जाएगा और वो यहाँ पर ऐसे शो करेगा। जब ये ऐड टू माई कोर्सेज में आपका शो कर रहा होगा तब आपने क्या करना है, कुछ नहीं करना, आपने इसके ऊपर व्यू कोर्स के ऊपर क्लिक करना है। एंड व्यू कोर्स के ऊपर जब आप क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लासेस में जाकर शेड्यूल फॉर टेस्ट के ऊपर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर एक पीडीएफ फाइल आएगा, इसको आपने ओपन कर लेना है। यहाँ पर आपका जो टेस्ट्स का शेड्यूल है वो गिवन है। आपका पहला टेस्ट जो है वो कल से स्टार्ट होगा, यानी कि फिफ्थ ऑफ अप्रैल 2021 से। टेस्ट वन आपका industrial relations and labour law का, social security in India का, गैप का कल कोई टेस्ट नहीं होगा, ठीक है। अगर आप कॉम्बो कोर्स खरीदते हो तो ये तीनों का आपके लिए काम का है। अगर आप कोई इंडिविजुअल खरीदते हो तो आप इंडिविजुअल टेस्ट का शेड्यूल भी यहां से देख सकते हो। जनरली टेस्ट को कैसे शेड्यूल किया गया है, एक दिन आपके टेस्ट रखे गए हैं industrial relations and labour law के, जैसे फिफ्थ अप्रैल को, and social security in India का, उस दिन गैप का कोई टेस्ट नहीं होगा। सिक्स्थ जो अप्रैल होगा उसमें आपका industrial relations and labour law और social security in India का कोई टेस्ट नहीं होगा, गैप का टेस्ट होगा। तो इस तरह से आपके पंद्रह टेस्ट जो हैं उनका शेड्यूल यहाँ पर गिवन है। फिफ्थ अप्रैल से शुरू होंगे एंड जो लास्ट टेस्ट आपका इस तरीके से होगा वो कब होगा, फोर्थ ऑफ मई को, ठीक है। आपका नाइन्थ ऑफ मई को पेपर है तो लास्ट टेस्ट आपका फोर्थ ऑफ मई को होगा। तो ये शेड्यूल है, इसको आपने अच्छे से देख लेना है। उसी के बाद आपने परचेज जो है वो करना है। आपको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि सर हमें तो लगा था कि आप सारे के सारे टेस्ट एक बार में प्रोवाइड कर दोगे और अब हमने खरीद लिया, अब हम क्या करें। तो ये आ, मैं कोई भी फॉल्स कमिटमेंट आपके साथ नहीं करना चाहता। तो ये स्ट्रिक्टली आपने जो है अपने दिमाग के अंदर रखना है कि जो आपके टेस्ट्स हैं वो इसी शेड्यूल के हिसाब से होंगे। ऑलराइट, चलिए ओके। तो अब किसी को कोई भी क्वेरी हो, कोई भी डाउट हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में पोस्ट कर सकते हो या फिर आप मेल कर सकते हो shikshit at the rate Gmail dot com के ऊपर, ठीक है। या फिर आप कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हो या फिर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हो नाइन जीरो फोर, ये पेन थोड़ा पता नहीं मेरा क्यों खराब चल रहा है, nine zero four one two double four six eight nine के ऊपर, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल मिल जाएगा जहां से आप ये कोर्सेज डाउनलोड कर सकते हो। कोर्सेज को जितना हो सके उतना अफोर्डेबल रखने की कोशिश की गई है। ये एमसीक्यूज देखिए कोई और एमसीक्यूज होते हैं वो बनाने फिर भी कंपैरेटिवली इजी होते हैं। गैप, इंडस्ट्रियल लॉ और social security के एमसीक्यूज फ्रेम करने में काफ़ी ज़्यादा जो है मेहनत लगती है। तो अगर कोई भी किसी को कोई डाउट है तो आप जो है वो ज़रूर पूछ सकते हैं। चलिए तो यहाँ पर साइन ऑफ करेंगे। बाकी वीडियो सारी आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, जो यूट्यूब पर चल रही हैं वो तो चलेंगी ही, उसमें किसी भी तरह का कुछ भी नहीं है। ओके, चलिए तो यहाँ पर मैं आपकी इजाज़त चाहूँगा, मिलेंगे फिर अगली किसी क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय।